Brought to you by Tecno Spark twenty series smartphones.
आम आदमी पार्टी के राज्यसभा सांसद स्वाति मालीवाल के साथ मारपीट केस की एफ I R copy सामने आ गई है। स्वाति मालीवाल के साथ बीती तेरह मई को दिल्ली सी एम हाउस में मारपीट हुई थी। गुरुवार को उनके बयान दर्ज करने के बाद दिल्ली पुलिस ने सिविल लाइंस पुलिस थाने में मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल के पूर्व पी ए विभव कुमार के खिलाफ एफ I R दर्ज की। मामले में I P C की धारा तीन सौ चौवन छेड़छाड़, धारा तीन सौ तेईस मारपीट, धारा पाँच सौ छह जान से मारने की धमकी, धारा पाँच सौ नौ अभद्र कमेंट करने जोड़ी गई है। वहीं एफ I R की जो कॉपी सामने आई है उसमें स्वाति मालीवाल के बयान दर्ज हैं। चलिए आपको विस्तार से बताते हैं कि आखिरकार स्वाति मालीवाल ने अपनी एफ I R copy में अरविंद केजरीवाल के पूर्व पी ए विभव कुमार पर क्या संगीन आरोप लगाए हैं। एफ I R में स्वाति मालीवाल ने बताया कि तेरह मई दो हज़ार चौबीस की सुबह लगभग नौ बजे flag staff road civil line स्थित सी एम आवास में दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल से मिलने गई थी। सी एम के पी एस विभव कुमार को फोन किया, लेकिन वे नहीं आ सका। फिर उन्होंने उसके मोबाइल नंबर पर व्हाट्सएप मैसेज भेजा, लेकिन कोई रिप्लाई नहीं आया। स्वाति मुख्य द्वार से होते हुए सी एम के घर में आ गई, जहां विभव कुमार मौजूद नहीं थे। उन्होंने वहां मौजूद कर्मचारियों को मुख्यमंत्री से मिलवाने के लिए कहा। स्टाफ ने जवाब दिया कि वे घर में मौजूद हैं, आप ड्राइंग रूम में बैठ जाएं। स्वाति ड्राइंग रूम में जाकर सोफे पर बैठ गई और मिलने का इंतजार करने लगी। स्टाफ ने आकर बताया कि मुख्यमंत्री मिलने आ रहे हैं और इतना कहने के बाद विभव कुमार कमरे में घुस आया। उसके उसने उकसाना शुरू कर दिया, गाली गलौज करने लगा। विभव का व्यवहार देखकर स्वाति चौंक गई। उन्होंने विभव से कहा कि वे उनसे इस तरह से बात ना करें और मुख्यमंत्री को फोन करें। स्वाति मालीवाल ने बताया कि गाली गलौज करते हुए विभव कुमार उनके पास आकर खड़ा हो गया। उसने उन्हें थप्पड़ मारने शुरू कर दिए और वे जोर जोर से चिल्लाने लगा। उसने सात से आठ थप्पड़ मारे। इससे वे सदमे में आ गई थी। उन्होंने बचाव करने की कोशिश की, लेकिन विभव ने शर्ट पकड़कर खींचते हुए उन्हें नीचे गिरा दिया, उन्हें घसीटा और पैर मारकर धकेल दिया। इसके बाद विभव फिर से स्वाति के ऊपर झपटा, शर्ट पकड़कर घसीटा, जिससे उनकी शर्ट के बटन खुल गए। स्वाति मालीवाल ने बताया कि वे सेंटर टेबल से टकरा गई और उनका सर टेबल पर लगा। वे मदद के लिए चिल्लाई, लेकिन विभव उन्हें लाते मारता रहा। उसने पेट में, कमर में और टांगों पर लाते मारी।
पेट में लाते लगने से उन्हें ब्लीडिंग होने लगी, काफी दर्द उठा, लेकिन विभव फिर भी मारपीट करता रहा। स्वाति ने विभव से कहा कि वे उन्हें जाने दे, लेकिन विभव पूरी ताकत लगाकर फिर से उनके ऊपर झपटा, लेकिन वे उसके चुंगल से छूटकर सोफे पर बैठ गई। स्वाति मालीवाल ने बताया कि उन्होंने अपना चश्मा उठाया और फोन निकालकर डायल वन वन टू पर कॉल किया। विभव ने धमकी दी और कहा कि तू हमारा कुछ नहीं बिगाड़ पाएगी। फिर जब उसे एहसास हुआ कि डायल वन वन टू number पर कॉल चला गया है तो वे कमरे से बाहर चला गया। फिर विभव मेन गेट पर तैनात कर्मियों को लेकर आया। विभव के कहने पर उन्होंने पूछा तो स्वाति ने उन्हें बताया कि उनके साथ मारपीट हुई है, पी सी आर के आने का इंतजार कर रही हूं। स्वाति ने पुलिस वालों को बताया। कर्मचारियों ने उन्हें परिसर से बाहर जाने के लिए कहा। उन्होंने मना किया तो वे जबरन पकड़कर बाहर ले गए, लेकिन वे फर्श पर बैठ गए क्योंकि उन्हें काफी दर्द हो रहा था। वे रो रही थी। ये देखकर उनके साथ जो महिला आई थी उन्होंने एक ऑटो वाले को बुलाया। वे मारपीट होने से बुरी तरह टूट गई थी। ऑटो में बैठकर वे सिविल लाइंस थाने में पहुंची और घटना के बारे में एस एच ओ को जानकारी दी, लेकिन उनके फोन पर मीडिया वालों के फोन आने लगे थे। एस एच ओ ने लिखित शिकायत लिखवाने को कहा और उनका सर दर्द से फट रहा था और पूरे शरीर में दर्द हो रहा था, इसीलिए वे बाद में शिकायत देने की बात कहकर चली गई। बहरहाल आपको बता दें कि स्वाति मालीवाल से मारपीट विवाद पर लगातार नए मोड़ सामने आ रहे हैं। देखना होगा कि अब इस कड़ी में अरविंद केजरीवाल अपनी चुप्पी कब तोड़ते हैं। ब्यूरो रिपोर्ट, दिल्ली तक।